Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप MS excel में जोड़ घटाव गुना भाग ये कैसे कर सकते हैं। ठीक है, तो ये बेसिक सा जो एक्टिविटी होता है जो हमें करना पड़ता है कभी-कभी excel में, तो ये सारी चीज़ें मैं बताऊंगा आपको। ये बहुत ही आसान है। ठीक है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना। अगर आप बीच में मिस करते हैं वीडियो को तो हो सकता है कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ आप इसे मिस कर दें। ठीक है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो अब देख सकते हैं यहाँ पे छोटा सा मैंने एक टेबल बना दिया है। मैं जो भी एक्शन परफॉर्म करूँगा इस वाले पे और इस वाले पे, ठीक है, यानी डेटा वन डेटा टू, और यहाँ पे जोड़ने का एक्शन जो भी होगा इन दोनों पे होगा, घटाने का जो होगा इन दोनों पे होगा, गुना भाग दोनों जो है इन दोनों डेटा पे मैं करूँगा। ठीक है, तो सिंपल जोड़ने के लिए क्या होता है, सिंपल हम क्या कर सकते हैं, इक्वल का साइन देंगे, ये कीबोर्ड में प्लस का साइन होता है, प्लस का साइन दे कीबोर्ड से और यहाँ पे दूसरा को सिलेक्ट कर दें। बस आपको एंटर करना है इन दोनों का आपको, ठीक है, इन दोनों का सम आपको मिल जाएगा यहाँ पे। तो जोड़ने का एक और तरीका क्या है, जोड़ने के कुछ तरीके हैं तो उसे मैं बताता हूँ आपको। एक तो है फार्मूला से, यहाँ से हम करेंगे इक्वल और यहाँ पे हम लिखेंगे सम। ठीक है, सम करने के बाद यहाँ पे ब्रैकेट को ओपन करेंगे और यहाँ पे ये प्लस ये और उसके बाद ब्रैकेट को बंद और एंटर करेंगे तो भी हमें यहाँ पे मिल जाएगा आंसर इसका। ठीक है, इसका एक और तरीका क्या है, फिर से मैं इसे डिलीट करता हूँ, इक्वल का साइन देंगे, सम लिखेंगे यहाँ पे, ब्रैकेट को ओपन करेंगे। अब यहाँ पे क्या है कि हम इन दोनों को सिलेक्ट कर सकते हैं, और भी चीज़ें हम यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन डेटा हमारा इसी में है तो यहीं तक का हम लेते हैं। यानी कि जितना भी डेटा होगा आपको सिर्फ वहाँ से आपको यहाँ तक ड्रैग करना है और ब्रैकेट को बंद कर देना है, आपको उसका आंसर यानी कि सम मिल जाएगा। ठीक है, ये वाला होता है रेंज में हमारा जो भी आएगा उसे ये ऐड करके दिखा देगा। ठीक है, ये तो हो गया हमारा जोड़। अब घटाव को देखते हैं कैसे करते हैं। घटाने के लिए भी सिंपल, बहुत ही सिंपल है, इक्वल का साइन देंगे, उसके बाद फिर जिसमें से घटाना है तो डेटा वन से हमें जो है इसको घटाना है, तो पहले इसे क्लिक कर दिए। अब कीबोर्ड में ही माइनस का साइन होता है तो उस माइनस साइन को आपको प्रेस करना है, इसे यहाँ पे डाल देना है और फिर से यहाँ पे इसे, यानी कि के फाइव माइनस एल फाइव, यानी कि के फाइव हमारा ये हो गया, एल फाइव ये हो गया। अब सिंपल यहाँ पे एंटर करेंगे तो देख सकते हैं ट्वेंटी फाइव माइनस फाइव यहाँ पे आ गया ट्वेंटी हमारा आंसर। ठीक है, इसका कोई और तरीका नहीं है, बस घटाव का एक यही तरीका है हमारे पास।
फिर से अब यहाँ पे क्या करेंगे, गुणा करेंगे। गुणा करने के लिए क्या है, इक्वल का साइन, और फिर से यहाँ पे ये करेंगे और मल्टीप्लाई का जो साइन होता है वो स्टार यानी कि एस्ट्रिक हम देते हैं। उसके बाद किसके साथ मल्टीप्लाई करना है तो उसका हम साइन दे देंगे, यहाँ पे क्लिक कर देंगे और सिंपल इसे एंटर कर देंगे। तो आप देख सकते हैं इन दोनों का मल्टीप्लाई यहाँ पे आ गया। ठीक है, मल्टीप्लाई के लिए हम स्टार यूज़ करते हैं। ठीक है, फिर से यहाँ पे भाग देना है, Division के लिए क्या करना है, फिर से वही काम, इक्वल तो आपको हमेशा लगाना है, इक्वल का साइन देंगे। फिर डेटा वन पे, डेटा वन को किससे डिवाइड करना है, फाइव से, तो यहाँ पे डिवाइड का साइन आपको देना है ये वाला, ठीक है, फॉरवर्ड स्लैश। अब इसे किससे डिवाइड करना है, फाइव से, तो फाइव पे क्लिक करेंगे और एंटर करेंगे। तो आप देख सकते हैं फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव होता है, तो यहाँ पे ये आ गया। ठीक है, तो आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से हमने एक छोटा सा बेसिक सा जो भी हम परफॉर्म करते हैं excel में, कुछ भी हम सीट वगैरह बनाते हैं तो हमें जोड़ घटाव गुना भाग ये सब करना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें आप आसानी से सीख सकते हैं। मैंने बता दिया आपको आसानी से, आप इस पर प्रैक्टिस कीजिए, आपको और भी ये सही हो जाएगा, प्रैक्टिस में आ जाएगा तो। ठीक है, तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.